हेलो फ्रेंड्स, मैं सुमित बागुल आप सबका आपके चहीते सेक्स एक सुखी जीवन का मंत्र डॉक्टर विजय दहीफले के साथ इस खास कार्यक्रम में तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, जब भी हमें कोई मेडिकल इमरजेंसी आती है या फिर स्वास्थ्य से जुड़ी कोई भी परेशानी सताती है, तब हम क्या करते हैं? सबसे पहले हमारे फैमिली या फ्रेंड्स के साथ वो सारी चीज़ें शेयर करते हैं। पर जब भी हमें कोई सेक्सुअल बीमारी सताती है तब हम ऐसा नहीं कर पाते, क्योंकि उसके बारे में बात करने में हमें शर्म आती है। पर दोस्तों, अब ऐसा करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि डॉक्टर विजय दहीफले आपके लिए लेके आए हैं एक खास सेक्स एजुकेशनल शो। दोस्तों, एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप आपके सेक्स रिलेटेड प्रॉब्लम्स शेयर कर सकते हो और डॉक्टर विजय दहीफले इन सभी के बहुत ही पॉजिटिव तरीके से आपको जवाब जरूर देंगे। पर दोस्तों, शो को शुरुआत करने से पहले जानते हैं डॉक्टर के बारे में। डॉक्टर विजय दहीफले ये सेक्सोलॉजिस्ट, यूरोलॉजिस्ट और एंड्रोलॉजिस्ट है। डॉक्टर के क्लिनिक औरंगाबाद, हैदराबाद, दिल्ली में द्वारका, pune, नवी mumbai में नेरुल, दादर, अंधेरी, कल्याण, नासिक, अहमदाबाद और दुबई में है। डॉक्टर विजय दहीफले का भारत एवं अन्य देशों में कॉन्फ्रेंसेस और सेमिनार के लिए आना जाना रहता है, जिसमें डॉक्टर सेक्स रिलेटेड सलाह मशवरा करते रहते हैं। चलिए दोस्तों, आपको डॉक्टर साहब के क्लिनिक्स के बारे में पता चल गया है। आपको एक खुशखबरी दे देता हूँ, डॉक्टर साहब का हाल ही में थाने में नया क्लिनिक शुरू हुआ है। तो अगर आप mumbai में रहते हो, थाने में रहते हो या फिर आसपास के इलाके में रहते हो, तो आप डॉक्टर साहब की थाने सेंटर जाके मुलाकात ले सकते हो और डॉक्टर साहब आपको कंसल्टेशन जरूर करेंगे। शो को शुरुआत करते हैं। डॉक्टर साहब हमारे साथ हैं। Doctor, welcome to the show.
नमस्ते।
डॉक्टर, हम बात कर रहे हैं सेक्सुअल डिसफंक्शन की और पब्लिक डिमांड आपको जो आती है उसके बेसिस पे आप एक अलग टॉपिक लेके हम उस पर टॉक करते हैं।
Sure. Yes. Interesting. Yeah.
तो सर, आज का हमारा टॉक का टॉपिक जो है वो बहुत ही यूनिक है, जिसमें हम आपसे जानना चाहेंगे अंडकोश या फिर टेस्टिस या फिर आमतौर पर जिसे गोटी कहते हैं, उसके बारे में हम जानना चाहेंगे।
Yeah. Yes.
तो सर, सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगा, एक आम तौर पर अगर बात करें तो नॉर्मल टेस्टिस, नॉर्मल अंडाशय या फिर नॉर्मल गोटी हम जिसे बोलते हैं, वो क्या रहता है?
Yeah. Yes. सुमित जी, यहाँ पे हमारे दर्शकों के लिए सेक्स एजुकेशन, सेक्सुअल अवेयरनेस और सेक्सुअल सेफ्टी, इसके अंतर्गत हम अलग-अलग टॉपिक लेके आते हैं।
हम्म।
आज हम आए हैं अंडकोश, टेस्टिस या जिसे गोटी बोलते हैं।
हम्म।
सुमित जी, सबसे इम्पोर्टेंट पहले हमें नॉर्मल क्या है जब तक पता नहीं चलेगा तब तक हम एबनॉर्मल क्या है इसके ऊपर कमेंट नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म।
तो नॉर्मल क्या होता है? एक्चुअली दो सैक यानी हमारे लिंग के नीचे जो सैक रहता है उसे स्क्रोटम कहते हैं, और उस स्क्रोटम के अंदर दोनों के दोनों टेस्टिस अंडा यानी जो एग रहता है, यहाँ पे फिगर्स में देख सकते हो, ऐसे ये दो ओवल शेपेड जो दो टेस्टिस रहते हैं, जो अंडकोश रहते हैं, उसे टेस्टिकल, गोटी या अंडकोश कहते हैं, जिसका रिप्रोडक्टिव सिस्टम बच्चा बनने के लिए, स्पर्म बनाने के लिए बहुत अच्छा फ़ायदा होता है।
हम्म। हम्म।
फिर ये गोटी नीचे क्यों है, वो बॉडी के बाहर क्यों है, अंदर क्यों नहीं है, एक काफ़ी काफ़ी सवाल है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन।
हम्म। तो सर, अ, क्या इनका साइजेस, मतलब टेस्टिकल का साइजेस एक दूसरे से छोटा बड़ा ऐसे कुछ हो सकता है?
या या देखो, यहाँ पे जब बच्चा पैदा होता है, हम तो गुड news देते भी लड़का हो गया, ये हो गया, लेकिन क्या इंपॉर्टेंट है, डॉक्टर्स है, नर्सेस है, पहले ये देखो भाई दोनों के दोनों टेस्टिस, दोनों के दोनों गोटी नीचे आए हैं क्या, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्यों?
ओके।
कुछ केसेस में ये गोटी अनडिसेंडेड टेस्टिस यानी वो ऊपर ही रह जाती है और एक नीचे है एक ऊपर है।
हम्म।
ऐसे केस में विशेषज्ञों से मिलके, सेक्सोलॉजी, यूरोलॉजी, एंड्रोलॉजी से मिलके उसे नीचे लाना जरूरी रहता है।
हम्म।
दूसरी चीज़, नॉर्मली अनइक्वल होते हैं क्या?
हम्म।
डेफिनेटली नॉर्मली एक टेस्टिस राइट साइड की लेफ्ट के कंपैरिजन में बड़ी होती है, ये भी नॉर्मल है।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक टेस्टिस दूसरे टेस्टिस से थोड़ी नीचे होती है, ये भी नॉर्मल है।
हम्म। हम्म।
लेकिन इसमें कुछ चेंज और अलग से होगा तो आपको विशेषज्ञ से मिलना है और वन बाय हम देखेंगे क्या कॉजेस है।
हम्म। डेफिनेटली सर, और भी इसी से जुड़े मैं सवाल आपसे करना चाहूंगा, पर एक दर्शक का कॉल है, रोहन जी हमारे साथ है चंडीगढ़ से।
या चलिए लेते हैं। या
रोहन जी, आपका सवाल आप सर से पूछ सकते हो, आपका फोन कनेक्ट हुआ है।
हेलो।
हाँ बोलिए।
सर, गोटी में दर्द हो तो कमजोरी आती है क्या?
वाह, एक्सेलेंट।
ओके।
देखो ये क्वेश्चन मैं एक्सपेक्ट कर रहा था। समझो आपके फिंगर को कुछ इंजुरी हो गई तो आप हाथ से कुछ उठा सकते हो क्या?
हम्म।
नहीं। उसी तरह से इवन इरेक्टाइल डिस्फंक्शन है, कमजोरी, समझो किसी तरह का दर्द पेनिस में हो या इवन लिंग में भी किसी तरह का बर्निंग यूरिनेशन हो या हमारे टेस्टिस में किसी तरह का पेन हो।
हम्म।
पेन एक ऐसा इम्पल्स रहता है सुमित जी, जब पेन होगा तो तुम कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाते, और जब कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रहे हो तो फिर सेक्स कैसे कर पाओगे, क्योंकि वो एक्ट के समय हर वक्त वो टेस्टिस जो है वहाँ पे हिट होती रहती है, और ऐसे तरह का हिटिंग हो गया, टेस्टिस का पेन बहुत बैड रहता है, तो डेफिनेटली उसका मन उसके अंदर से चला जाता है, वो वहाँ पे सेक्स नहीं कर पाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
नॉर्मली टेस्टिस में किसी भी तरह का पेन नहीं होना चाहिए।
हम्म।
तो एक ही कहूँगा, पेनिस के सराउंडिंग में जो टेस्टिस है उसे किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो, कोई उसे मार लगा हो, वहाँ पे कुछ स्वेलिंग आया हो, तो डेफिनेटली सेक्सुअल डिसफंक्शन होता है।
हम्म। हम्म।
तो विशेषज्ञ से मिलके उसकी ट्रीटमेंट हम अच्छी तरह से दे सकते हैं, उन्हें कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं।
हम्म। डेफिनेटली सर, वापर, अ, वापस क्वेश्चंस पूछना चाहूँगा सर, एक एबनॉर्मल टेस्टिस वो क्या होता है?
चलेगा। हम्म। या यस, अभी देखो ये नॉर्मल है, एबनॉर्मल है। अब जब हम नॉर्मल क्या है पता चल गया तो एबनॉर्मल कैसा रहेगा?
हम्म। हम्म।
एक गोटी से बहुत ही ज़्यादा डबल साइज में बड़ा हो, ठीक है, एक टीस्पून जैसा बड़ा हो तो चलता है, एक्सेप्टेबल है।
हम्म।
दूसरा उसका सरफेस इरेगुलर है, यानी ओवल अंडे के जैसा नहीं, उसे बॉबलिंग आए किधर से, वो एबनॉर्मल है।
हम्म।
बहुत बार ये देखो ज़्यादा हार्ड भी नहीं होना चाहिए, वो भी एबनॉर्मल है, और ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए, वो भी एबनॉर्मल है।
हम्म। ओके।
दोनों के बीच वाला फर्म फीलिंग ये नॉर्मल रहता है। तो किसी भी प्रकार का इरेगुलर शेप, किसी तरह से उसका बड़ी साइज होना या किसी तरह से उसके ऊपर कुछ स्वेलिंग आना, इसे कहते हैं एबनॉर्मल टेस्टिस।
हम्म। तो डेफिनेटली सर, टेस्टिस चेक करने का एक टी एस ई टेक्निक होता है, तो ये क्या होता है sir?
Yes, self examination of testis या टेस्टिकुलर सेल्फ एग्जामिनेशन।
Okay. हम्म।
देखो हर डेली हम जब नहाते हैं, हम अपने पार्ट्स क्लीन करते हैं, भाई हर वक्त तो डॉक्टर आके आपको देख नहीं सकता ना, तो एक टेक्निक है।
हम्म। हम्म।
देखो उसे जब चेक कर रहे हो उस वक्त जब लैक्सिटी, थोड़ा सा उसे हमें लैक्स करके लिफ्ट करना है।
हम्म।
लिफ्ट करते वक्त एक ही ध्यान रखो, उसको ट्विस्ट नहीं करना है।
हम्म।
यहाँ फिगर में आप देख सकते हो, तो उसमें खुद के हाथ से हम ऊपर से जब सरफेस मूव करेंगे तो स्मूथ लगना चाहिए।
हम्म। हम्म।
सिर्फ ऊपर वाले हिस्से में उसका हेड रहता है, यानी जहाँ से स्पर्म कंडक्ट होते हैं एपिडिडमिस, यहाँ पे एक नॉर्मल स्वेलिंग है, ये ध्यान में रखना है। कुछ लोग तो एपिडिडमिस को भी स्वेलिंग बोलते हैं।
हम्म।
उसके बाद में उसका एंगल जो है वर्टिकल हैंगिंग रहना चाहिए, तो ये रहता है उसका नॉर्मल एग्जामिनेशन है। खुद के हाथ से हमें उसको ज़्यादा प्रेस किए बगैर, क्यों ज़्यादा प्रेस करने से फेंटिंग या पेन हो सकता है, तो इसे बोलते हैं self examination of the testis.
हम्म। हम्म।
और इसमें हमें कुछ दर्द हो जाए या कुछ स्वेलिंग लगे तो तुरंत सेक्सोलॉजिस्ट, एंड्रोलॉजिस्ट और यूरोलॉजिस्ट से मिलके उसका ट्रीटमेंट लेना बहुत ज़रूरी है।
डेफिनेटली सर, एक और दर्शक का कॉल है हैदराबाद से, तृप्ति जी हमारे साथ है।
श्योर, चलेगा।
मैडम आपका फोन कनेक्ट हुआ है, आप आपका सर से सवाल पूछ सकते हो।
नमस्ते सर।
हाँ नमस्ते जी, बोलो।
सर पार्टनर को एक ही अंडकोश है तो सेक्स में या बच्चा होने में कोई दिक्कत आ सकती है क्या? तो जानकारी दीजिए।
या एक्सेलेंट, मुझे लगता है हर एक क्वेश्चन चैलेंजिंग रहता है भाई, ये प्रैक्टिकल सिचुएशंस है।
ओके।
बहुत बार क्या होता है सुमित, मेल पार्टनर तो बोलता है ठीक है चलो एक ही रहने दो, लेकिन फीमेल का ऑब्जर्वेशन बहुत क्लोज रहता है।
हम्म। हम्म।
उन्हें कॉस्मेटिकली भी दोनों इक्वल टेस्टिस रहने चाहिए, दिखने चाहिए। और समझो सिंगल होगा तो ऐसे केसेस में कुछ दिक्कत आती है क्या? आइडियली ऐसे केसेस में समझो एक टेस्टिस ऊपर है, छोटी साइज में है और एक है ही नहीं, तो कुछ भी डरना नहीं है। क्यों?
समझो एब्सेंट होगी तो डरना नहीं है, एक ही प्रेजेंट है तो वो वर्क हाइपरट्रॉफी या ओवरकम करके सेम स्पर्म बनाएगी, सेम टेस्टोस्टेरोन बनाएगी, अच्छी सेक्सुअल एक्टिविटी होगी। लेकिन एक नीचे है और दूसरी छोटी वाली टेस्टिस हमारे सीटी स्कैन में या कहाँ पे ऊपर है और समझो हमने उसे कुछ नहीं किया तो टेम्परेचर बॉडी का, सी गोटी नीचे क्यों है कि उसका बॉडी से टेम्परेचर सेवन डिग्री सेल्सियस, सात डिग्री सेल्सियस से कम रहता है।
हम्म। हम्म।
क्यों? उससे स्पर्म प्रोडक्शन अच्छा हो जाए।
हम्म।
और जो ऊपर गोटी है उसमें क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ने से स्पर्म तैयार नहीं होगी और सबसे इंपॉर्टेंट साइड इफेक्ट कैंसर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो ऐसे टेस्टिस को ऊपर रखना नहीं है और ऑर्किएक्टोमी करके निकालना है। अदरवाइज सिंगल टेस्टिस हो और ऊपर कहाँ पे भी उसका कोई रेमनेंट ना हो तो नॉर्मली सेक्सुअल एक्टिविटी और नॉर्मली बच्चा पैदा हो सकता है।
हम्म। हम्म। डेफिनेटली सर, तो, अ, अ, कुछ कोई ऐसे केसेस में एक टेस्टी बड़ा होता है तो इसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं, इसके बारे में थोड़ा बताइए।
यस यस, यहाँ पे एक, एक शॉर्ट में लिस्टिंग करता हूँ। कुछ मार लग गया, ट्रॉमा हो गया तो क्या होगा, उसके अंदर ब्लड जमा हो जाएगा।
हम्म।
बहुत बार मेरे पास आते हैं पेशेंट, क्रिकेट बॉल लग गया, काफ़ी सूज गया।
हम्म।
दूसरा है ऑर्काइटिस, यानी कुछ urinary infection, genito urinary system combine है, साथ में है, कुछ यूरिन का इन्फेक्शन स्पर्मेटिक कॉर्ड्स या वीर्य वाहिनी से उसके अंदर जाएगा तो उसके अंदर बहुत बार पायोसिल पस बन जाता है तो इन्फेक्शन होता है।
हम्म।
बहुत बार टॉर्शन ऑफ टेस्टिस, बहुत हैंगिंग टेस्टिस रहने की वजह से खुद के बाजू में घूम जाती है और वहाँ पे ट्विस्ट होके बड़ा हो जाता है। हाइड्रोसिल है, हिमेटोसिल है, पायोसिल है, ऐसे काफ़ी हमारे क्लिनिकल टर्म्स है। लेकिन ऐसा कुछ भी चेंज हो जाए, उसमें टेम्परेचर आ जाए, उसमें दर्द हो जाए, रेडनेस हो जाए, इसे कहते हैं एबनॉर्मल टेस्टिस।
सर एक आखिरी और बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आपसे पूछना चाहूँगा, अगर ब-, टेस्टीज बड़ी हो या फिर उसमें पेन हो रहा हो तो उसकी ट्रीटमेंट क्या है sir?
श्योर। हम्म, या yes, treatment of cause.
हम्म।
समझो मार लगा हो, वहाँ हेमेटोमा होगा तो सोनोग्राफी करो, देखो उसके अंदर कुछ ज़्यादा ब्लीडिंग नहीं होगा, सिर्फ स्क्रोटल सपोर्ट एंटीबायोटिक्स कॉम्बिनेशन से होगा। इन्फेक्शन होगा तो एंटीबायोटिक्स है, उसके अंदर पायोसिल पस या कुछ वाटर होगा, हाइड्रोसिल है तो उसको ऑपरेशन करके निकालना है।
हम्म।
तो एक ही बोलूँगा, विशेषज्ञ से मिलके ट्रीटमेंट लेके उसको हम अच्छा कर सकते हैं, जिसकी वजह से कि आपको कोई सेक्सुअल डिस्फंक्शन या कमजोरी ना आ जाए। और वक्त होगा तो और कुछ पूछ सकते हो।
सर एक्चुअली समय की थोड़ी पाबंदी है, इसलिए आज के इस एपिसोड में हमें यहीं पे रुकना पड़ रहा है।
या चलेगा।
पर दर्शकों आप भी डॉक्टर साहब की सलाह ले सकते हो, आपके स्क्रीन पे जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स दिख रहे हैं उसके जरिए आप सर की अपॉइंटमेंट ले सकते हो। और आपको खुशखबरी दे दूं, डॉक्टर साहब का रिसेंटली थाने में नया क्लिनिक शुरू हुआ है, तो अगर आप mumbai में रहते हो, थाने में रहते हो या फिर आसपास के इलाके में रहते हो तो थाने सेंटर में जाके आप सर की कंसल्टेशन जरूर पा सकते हो। चलिए दोस्तों, आज के इस शो में समय हो चला है यहीं पे रुकने का। शुक्रिया।